विद्यार्थियों, आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। आज के वर्ग में हम लोग कृषि अर्थशास्त्र की प्रकृति के संबंध में विचार विमर्श करेंगे। कृषि अर्थशास्त्र की प्रकृति के अंतर्गत इस तथ्य का हम लोग अध्ययन करते हैं कि कृषि अर्थशास्त्र विज्ञान है या कला, और यदि वह विज्ञान है तो वह वास्तविक विज्ञान है या फिर आदर्श विज्ञान। कृषि अर्थशास्त्र वास्तविक विज्ञान है अथवा उसका कोई आदर्शात्मक पहलू भी है, इसे जानने से पहले हमें यह जान लेना आवश्यक है कि वास्तविक विज्ञान और आदर्श विज्ञान से क्या अभिप्राय है। वास्तविक विज्ञान वह विज्ञान है जो किसी विषय का अध्ययन उसके वास्तविक रूप में करता है। वह मात्र कारण और परिणाम के मध्य स्थित संबंध को अभिव्यक्त करता है। वास्तविक विज्ञान क्या है की विवेचना तो करता है, लेकिन क्या होना चाहिए से उसका कोई संबंध नहीं होता है। कहने का अभिप्राय यह है कि वास्तविक विज्ञान किसी कार्य की अच्छाई या बुराई के संबंध में कोई विचार नहीं करता है। अतः यह कहा जा सकता है कि वास्तविक विज्ञान उस दीप स्तंभ के समान है जो हवाई जहाज को प्रकाश तो दिखाता है, किंतु यह नहीं बताता है कि उसे किस ओर जाना चाहिए। अन्य शब्दों में हम यह कह सकते हैं कि वास्तविक विज्ञान घटनाओं का तटस्थ रहकर अध्ययन और विश्लेषण तो करता है, परंतु नीति विषयक कोई निर्देश नहीं देता है। इसके विपरीत आदर्श विज्ञान का संबंध क्या होना चाहिए से है। आदर्श विज्ञान केवल तथ्यों का यथावत विवेचन ही नहीं करता है, बल्कि यह विवेचित करता है कि क्या किया जाना चाहिए। कहने का अभिप्राय यह है कि आदर्श विज्ञान न केवल विषय की व्याख्या करता है, बल्कि वह आदेश या निर्देश भी देता है। यह विज्ञान विषय की अच्छाई अथवा उसकी बुराई को भी विवेचित करता है और साथ ही साथ क्या होना चाहिए का आदर्श भी प्रस्तुत करता है। अतः यह कहा जा सकता है कि आदर्श विज्ञान प्रत्येक विषय का नीति शास्त्र के दृष्टिकोण से विचार करता है और उसका विश्लेषण प्रस्तुत करता है। इन तथ्यों को ध्यान में रखकर यदि विचार किया जाए तो हम यह कह सकते हैं कि कृषि अर्थशास्त्र वास्तविक विज्ञान है, क्योंकि यह कार्य और कारण के बीच पाए जाने वाले संबंध को बताता है। कृषि अर्थशास्त्र विज्ञान की तरह ही निरीक्षण और वर्णन करता है। उदाहरण के लिए कृषि उत्पादन के क्षेत्र में कृषि अर्थशास्त्र यह बताता है कि जब एक दी हुई भूमि पर श्रम और पूंजी की अधिक मात्राओं का प्रयोग किया जाता है, तब एक सीमा के पश्चात उत्पादन वृद्धि की दर क्रमशः घटती जाती है। अर्थात कुल उत्पादन में परिवर्तनशील साधनों जैसे श्रम, पूंजी की अपेक्षा अनुपातिक वृद्धि कम होती है। कहने का तात्पर्य यह है कि कृषि उत्पादन में उत्पत्ति ह्रास नियम क्रियाशील होने लगती है। कृषि अर्थशास्त्र का आदर्शवादी पहलू भी है। कृषि अर्थशास्त्र का एक अंश जहाँ वास्तविक विज्ञान है तो वहीं उसका दूसरा अंश आदर्शवादी भी है। यह उचित और अनुचित तथा अच्छे और बुरे का भी विश्लेषण करता है। उदाहरण के लिए कृषि अर्थशास्त्र यह बताता है कि भारत में विश्व के अन्य देशों की अपेक्षा प्रति हेक्टेयर कृषि उत्पादन विकसित देशों की तुलना में कम है, अतः इसमें बढ़ोतरी की जानी चाहिए। इस प्रकार यह कहा जा सकता है कि कृषि अर्थशास्त्र एक आदर्श विज्ञान भी है तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। कृषि अर्थशास्त्र को व्यवहारिक विज्ञान कहने का आधार यह है कि यह अर्थशास्त्र के सिद्धांतों और नियमों को वैज्ञानिक ढंग से स्वीकार कर या उसे अपनाकर किसानों को भिन्न भिन्न समस्याओं के समाधान के लिए महत्वपूर्ण विधियों का विवेचना भी प्रस्तुत करता है। कृषि अर्थशास्त्र विज्ञान के साथ साथ कला भी है। कला से अभिप्राय किसी कार्य को सर्वोत्तम ढंग से करने से है। वस्तुतः कला एक क्रिया है, एक रीति है, एक तकनीक है। कृषि अर्थशास्त्र को कला कहने का अर्थ उसके व्यवहारिक पहलू से है। कृषि अर्थशास्त्र कृषि से संबंधित समस्याओं का यथावत अध्ययन नहीं करता है, बल्कि वह आदर्श की स्थापना भी करता है। साथ ही वह उन्हें प्राप्त करने के लिए व्यवहारिक नीतियों का निर्देश भी करता है। यही कारण है कि आधुनिक अर्थशास्त्रियों ने कृषि अर्थशास्त्र के लिए विज्ञान एवं कला के स्थान पर व्यवहारिक विज्ञान का शब्द प्रयोग किया है। वास्तव में कृषि अर्थशास्त्र कुशल उत्पादन और कृषि उपज के कुशल वितरण एवं उपभोग के संबंध में महत्वपूर्ण मार्गदर्शक की भूमिका निभाता है। इस तथ्य से इनकार नहीं किया जा सकता है कि कृषि अर्थशास्त्र का अध्ययन नीतियों और कार्यों के संबंध के लिए किए जाने वाले विवेकपूर्ण निर्णय को सुगम बनाती है। वर्तमान आधुनिक समय में आर्थिक नियोजन के बढ़ते प्रभाव के साथ साथ कृषि नीति के निर्माण का महत्व काफ़ी बढ़ गया है, क्योंकि देश के राष्ट्रीय योजनाओं और कृषि कार्यक्रमों के निर्माण का देश के विकासात्मक क्रियाकलापों पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है। धन्यवाद।